आज हम बात करते हैं आपके साथ प्रानायाम पर और प्रायाम से पहले की जो तैयारी है जिसको कहते हैं हम पूर्व तैयारी तो प्रायाम करने से पहले कौन-कौन से सापधानिया रखनी चाहिए क्या तैयारिया होनी चाहिए किस तरह से हम करें क्योंकि अश्टांग योग में प्रायाम का जो अंग बताया गया है वो चौथा अंग बताया गया है चौथा अंग क्यों है उससे पहले ही क्यों नहीं हमन सबसे पहले बताेंगे प्रायम की इसे मेर्म ठोड़ा सा संचेतन बात करते हैं कि प्रायाम है क्या हम सबसे पहले तो अगार हम शब्द कोले बान और से अतात पर है जीवन-शक्ती की जो प्रायाम शक्ति होता है जिसका परवा हमारे शरीर के अंदर है और हमें बाइर शुरूप से भी मिलता है जो कि हम इसको बोलते हैं उनिवर्सल प्रान का स्रोत होता है जैसे कि सूर्य है प्रित्वी है तो इनसे भी हमें प्रान मिलता है तो जो हमारे शरीर के अंदर हमारे प्रानों का प्रवाह होता है, तो वो हो जाता है इंडियूजल लेवल पे, व्यक्ति के इस लेवल पे, तो प्रान का प्रवाह हमारे शुरीर के अंदर होता है, और जब हम इस प्रवाह की बात करते हैं, तो हम बात करते हैं आयाम, तो प्रान और आयाम, प्रान आयाम बना, आयाम का तात् एक्सपेंशन एंड चैनलाइज करना इसको जैसा कि हम जानते हैं हमारे शरीर में 72,000 नारिया हैं जिसमें कि हम लोग तीन प्रमुख नारी की ही चर्चा करते हैं इदा पिंगला और सुसुनमा तो बहुत ही अध्यात्मिक चेत्र में जब लोग आगे बढ़ जाते हैं तब अ यह जाने जिवन में सुसुप्ति रहती है जब तक उसको जाइट नहीं किया जाए और हमारी जो एडा और पिंगला है जैसे कि हम बात कर रहते हैं अभी की आया मिंस की उसका expansion and channelization तो बहुत सारी नारियों में प्रान के परवा का सुचारू रूप से संचालन करना यह प्रानयाम के द्वारा हम करते हैं और प्रानयाम के अभ्यास के के फलसरूप हमारी यह इस्टा होती है हमारा यह प्रयास होता है कि हम सरीर के स्थुल और सुक्ष सम्वेदनाओं को कर पाएं मतलब उसको प्रभाव कारी कर पाएं और उसके प्रभाव को ले पाएं कि यह सुक्षमी बहुत है और स्थुल प्रभाव भी दिखलाता है तो इस तरह से प्रानयाम का हम अर्थ निकालते हैं और दूसरी बात यह है कि प्रानयाम करने के पहले हमें बहुत बातों को समझना होगा और प्रान जो है प्रान शक्ति वह हमारे जीवन से हमारे दिंचरिया से हमारे व्यक्तित से हमारे मांसिक इस्तिती से किस तरह से जुरा हुआ है उसे किस तरह से प्रभावित करता है यह बहुत महत्पूर्ण है और प्रानयाम को हम लोग फिर उसके स्थुल र को महसूस करने का प्रयास करते हैं एक चली प्राण शक्ति जो है वो इस्थुल स्वांसी नहीं है लेकिन हमारा प्रयास होता है एक जरिया है हमारे पास कि हम अपने स्वांस प्रस्वांस की प्रकिरिया से गती से हम उसको इंफ्लेंस कर पाएं उसको समझने का उसकी जो प्रायाम की हम बात करते हैं, तो अस्टांग योग में उसको चौथे इस्थान पर रखा गया है, अस्टांग योग में जिसा की आठ अंग है, और उसमें चौथा हमारा प्रायाम का अंग है, तो उसे हमने चौथे इस्थान पर रखा है, तो इसके पीछे हम क्या समझ सकत है उसको पहले ने ही रखा गया उसको बार में यह नहीं रखा गया छोटे स्थान पर आसन की बाद जो रखा है इससे क्या हम तर्द पर निकालते हैं यह काफी मय है गुर महिस्वा रहस है यह तो पतंजलियोक के सिध्धान्त के अनुसार है और पतंजली योग के सिध्धान्त के अनुसार की पहले यम नियम होना चाहिए उसके बाद आसन आसन के बाद प्रानयाम किया जाता है प्रानयाम कभी भी आसन से पहले नहीं किया जाता है वैसे भी इन दुनों जो लोग भी अभ्यास करते हैं तो तो यह हमेशा होता है कि आसन के पश्चात प्रानयाम और प्रानयाम के पश्चात ध्यान, मुद्रा की अभ्यास होती है, जब हम पतंजली के अस्टांग योग के देखेंगे, तो प्रानयाम के बाद प्रत्यहार है, प्रानयाम बहिरंग योग के लास्ट अभ्यास है, अंतरं यो कहलाता है तो वहां का यह एक तरह से गेटवे हैं अंदर जाने का और हम प्रानयाम में स्वास की भी बाते करते हैं और जो हमारा स्वास है वो भी हमारे यह बॉड़ी एंड माइंड का कनेक्टिंग लिंक है जैसा कि हम पाते हैं कि हम दम से तेज आवेश आ जाता है गुस्सा आ जाता है सबसे पहले हमारी स्वास बदलती है यह हम कई दम से भागते हैं यह कभी हम डर जाते हैं तो हमारा जो मानसिक स्थिति है जो मानस पटल है वो स्वास से प्रभावित होता है और स्वास हमारे मानस पटल से प्रभावित होता है यह दोनों वाइस वर्सा है कब कौन डॉमिनेंट होगा यह हम नहीं यह कह सकते जब हम प्रत्यहार और धार्ना कि इसमें आ जाते स्थिति में आ जाते हैं तब हमारा मानस पठल डिमिनेंट होता है तो पहले हम क्या करते हैं आसन करके अपने शरीर को अपने जो प्रानिक सक्ति है उसको इस्टिमिलेट किये और अपने पूरे शरीर की उसरड़ीट बनाए लचिला बनाए उसके बाद प्राणया मा भ्यास आता है यहाई हमनीम से पूरी तैयारी होती है हमारी मानसिक और व्यक्तित्य की तैयारी होती है पहले ऐसा माना जाता था सब लोग को योग में आने से पहले एक तो कि मॉरल एडूकेशन इसको आज की विसंदर में मालने एक पर नेतिक सिक्षा और एक अच्छी जीवनशयली जीने की आदत डालने के लिए प्रयरित किया जाता था उसके बाद आसन ने आने और आसन हो जाया तब हम प्राणयाम करेंगे और प्राणयाम के बाद तो फिर सब्सक्राइब यह प्रे consumers को बताई कि प्रॉएमपा महथ और क्या स्कों चौथे स्थान पर रखा गया है पहले हमने नहीं रखा उसको क्योंकिrain इसकि अँप जो हमने पातंजली जो है उन्हान जो उसको रखा है यम और नियम उसके प्रश्चात आसन यह तीन अंग इस तरह से पहले से बनाई उसके प्रश्चात प्रयाम को उन्हान सामने रखा फिर उसके बाद प्रत्याहर को उन्हाने लिया तो जो बहरंग वाली बात है यह आपने तो बहुत ही सही मतलब हमारे शिक्षातियों को बताया कि किस तरह से गेटवे उनको एंट्री करने के लिए वहां पर वहां मिलती है और तब वह अंतरंग में एंटर हो जाते हैं धार्णा ध्यान समाधी में तो प्रत्यहार तक यह जो इस्थिती है पांच अंग यह पहले वह सलगे मिलती है तो फसली है तो बहुत मार जाती है और में तो उनका अंतव किल ठीक एम से हुष्यार कर्याव को paagator किंघे मारे कहने जो बहुत सारी दिस अच्वारे है लोगों को तो वह सारी其實 कर्श कि उनके खता हूं और भी पहुत सारी प्राइम के फादे हैं। यहां पे सर एक प्रैक्टिकल जो मैंने देखा जो माम बता रही थी, तो मैं सुन रही थी, कि मैं एक्यूट अस्थमा की पेशिन्ट हूँ, तो मैंने देखा है कि जब भी बहुत तेज कभी जब गुसा आता है, तो सबसे पहले जो affected होती है, वो होती है हमारी breathing problem, और breathing problem के बाद फिर खासी आनी शुरू होती है, फिर बोलने में problem होने लग जाती है, तो उसके बाद जब मुझे किसी ने बताया कि प्राणायाम करने के लिए, तो मैं बहुत सादा तो नहीं कर पाती हूँ, लेकिन जो मैंने कि स्टार्ट किया, जो स्टार्टिंग लेवल जो प्राणायाम जब शुरू किया, अनुलोम विलोम से स्टार्ट किया, फिर ध्यान करना शुरू किया, तो उससे, मैंने ये देखा, कि एक बहुत पूरी तरह से क्योर तो नहीं हुआ, लेकिन ये है कि मतलब, control में होने लग तो जैसे हम प्रानयाम करते हैं तो प्राराज हम लोग बात करेंगे इसके तैयारी उसमें इन विस्यों पर चर्चा करेंगे तो ऐसा होता है कि अगर हम एक को और अबसर्व किया उसको कंट्रोल कर लिए तो फिर दूसरा का कौंपोनेट अपने आप कंट्रोल होगा अनुसमें थ्री काम्पोनेट्सेश सिंटेंश सिंट्मज, फिकल कंदिशंस बोरी का एक है ब्रैथ दूसरा है हमारा मेंड़स्टेट जी ठीक है और हमारे मेंडल स् इस्तिति आ जाती है, फिर वैसा हो गया, तो मन और घवर आ गया, तो वो स्टार्ट रहता है, लेकिन हमारे पास में है कि हमने एक अभ्याद किया, तो हमारे पास में एक breath observation आया, कि हम अपने breath को observe किए, उसके बाद उसके कभी practice करते हैं, हम अपने breath को alter करना चाहते हैं, तो उ जा रहे हैं तो इस तरह से वो धीरे दिने चीजें फिर थोरी सी बेवस्तित हो जाती है बिल्कुल बिल्कुल तो आप आस्थमा के पेशन्ट रहे हैं और यह आपने बिल्कुल प्रूब कर दिया हमारे स्विक्षार्ते जो इस समय इस कार्वर्म को सुन रहे हैं वो बिलकुल निश्चतूप से समझ सकते हैं जान सकते हैं कि इसके बहवारे के जो प्रियोग हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है और वास्तर में कारगर भी हैं जो disorders होते हैं उनको किस तरह से बिना किसी दवा क बिना किसी औसिदी के यह उसको ठीक करते हैं तो यह बहुत ही अच्छा कारक्रम है योग में इसमें कोई दोरायो नहीं है तो प्रायम से पहले क्या हमें पूर्व त्यारी करनी चाहिए हम इस संधर्व में आते हैं यद हमें आसन हम कर चुके हैं तब और प्रायम करने से प समझना होगा कि प्राइनयम में चार कॉम्पोनेंट होते हैं एक तो है रेचक जैसे स्वास लेते हैं इन्हेलेशन स्वास छोड़ते हैं अन्ता कुम्बक जो इनर रिटेंशन होता है बहिर कुम्बक जो आटर रिटेंशन होता है इस तरह से चार कॉम्पोनेंट होते हैं प्रानयम के तियारी में कि हम अपने ब्रेथ को पहले अब्जर्ब करें कि हमारा यह मानब जाती को ही यह चंपता प्राप्त है कि हम अपने स्वांस को आल्टर कर सकते हैं अनिमल ऐसा नहीं कर सकते हैं उनका जो ब्रेथ ऑनकंसर और कॉंसर दोनी है जब हम प्रानयाम करने बाठेंगे तो हमारा कॉंसर ब्रेथ को यूजर करें तो सबसे पहले हमें breath awareness करना चाहिए, कि हमारी जो साधार अंसहत स्वास की गति है, हम उसको observe करें, उसका अवलोकन करें, उसको देखें कि हम स्वास ले रहे हैं नासिकागर से, स्वास छोड़ रहे हैं, हमारे नासिकागर में क्या sensation हो रहा है, जैंक क्या परिवर्थन हो रहा दूसरी बात है कि हमारे बॉड़ी में किस-kis में रेस्प्रेटरी मसल्स में कैसे चेंज हो रहे हैं इसमे रीर की हड़ी विल्कुल सीधी होनी चाहिए इसलिए प्रानयाम के पहले आसन करना होता है अगर मिरुदंड सीधा नहीं होगा तो प्रानयाम का अभ्यास सही नहीं हो किसी भी प्रानयाम के अभ्यास में मिरुदंड सिधा होना चाहिए तो सबसे important बात है मेरी ख्याल से कि जो प्रानयाम करते वक्त व्यप्ति को सीधी अपनी मिरुदंड को करके बैठना चाहिए और ऐसा सुझाया गया है कि सिध्धासन सिध्योनियासन सबसे अतिक लाबकारी बताएगा है प्रानयाम में के लिए लेकिन जो लोग नहीं बैट पाते हैं जैसे जिनको बाग सब्सक्राइब guy में में भी सकते हैं पदमासन या में पदमासन भी तो प्राबलम होगी जिनको साइट का या सलेप डिस्क लिए ऑरु लिए और जिनको मालनी बातना में विप हाँ, तो एक तो ये महत्मुन बात भी, दूसरा है breath awareness, स्वास के साथ हमारे body में जो movements हो रहे हैं, तो हमारे abdominal muscles में होता है तोड़ा movements, chest muscles में होता है, upper back में होता है, तो इस तरह से हमें उदर स्वसन का अभ्यास बहुत करना चाहिए प्रानयाम अभ्यास के पहले, जैसे हम किसी नए अभ्यास अर्थी को हम सिखाएंगे तो हम उसको कम सिकम दो तीन दिन आसन के अभ्यास के बाद सवासन कराएंगे उदर सोसन कराएंगे तब उनको समझ में आ जाएगा कि हमारी स्वास कैसे चल रही है स्वांस के साथ हमारे उदर में गतिविदी होती है कैसी होती है उसको हम नहीं बदलेंगे बदलेंगे तो कैसा होगा मतलब इस तरह से वो धीरे-धीरे उनको अपने हमें अपने स्वांस को समझना होता है फिर उसके बाद आता है थोरा किक ब्रिधिंग चेस्ट ब्रेदिंग उसको समझेंगे फिर पुर्ण स्वसन जो होती है योगिक स्वसन उसका अभियास करेंगे कि हम अपने जो डाइफ्राम है इसको पूरा मूफ करें और हमारे लंग्स जो है इसकी पूरी क्यापसिटी को हम यूज कर पाएं क्योंकि प्रानयाम में इसकी बहुत जरूरत होती है तो इस तरह से यह प्री प्राणयाम प्राक्टिस कहलाते हैं तो कुछ समय के लिए इस प्राक्टिस को जरूर करना चाहिए अगर कोई माली जे चेस्ट ब्रेदिंग या उदर स्वसन ना किया हो तो उनको फिर कापाल बाती का समझाने मुश्किल होत तो उनको समझने में सुप्दा होगी तो इस तरह से यह तो स्वसन समंदी तयारी हो गई कुछ आसन भी है जो प्री प्राणयाम आसन कहलाते हैं उसमें है हस्तुत्तानासनिक और हैं जो हैं जो हैंड जो सुक्ष्वयाम के जो हातों के अभ्यास हैं उसमें हैं शोल्डर सॉ करते हैं कई बार किसी को जैसे स्वासन समंदी प्रॉब्लम है बहुत तो बहुत ज्यादा वह अभ्यास नहीं कर सकते आसन का भी तो थोरा सा उनके रेस्प्रेटरी मसल्स को रिलाक्स करना होता है तो उसके लिए हम लोग सुक्षमयाम के जो हातों वाले अभ्यास है उससे प् जो फिर प्रानयम कर्वाते हैं तो उससे उनके इस स्वासन की जो गती है वह थोरी लंबी और गहरी होती है सबसे महतून बात यह है कि आसन करने से कुछ आसन तो एसे हैं जैसा कि अब याब बता रहे है उनके करने से हमारा चेश्ट जो है वह थोड़ा सा एकस्पैन होता ह है है तो उससे काफी हद तक प्रायम करने में हमें मदद मिलती है हुम मोजटे कर पाते है कि आसंसन को इसलिए थाड़ नंबर पर उसके परश्हा उसको तो चौ त्य नंबर पर रखा गया है तो आसन काफी मदद करता हुस में जाने के लिए है इस का एक रेशियो भी होता है कि माली जी हम 40 मिनिट आसन और मने प्राने आ रहें तो ऑर 30 मिनट का यथा हम करते हैं तो कुछ लोग तक प्राने आम करते हैं पराने आँ करो अप्रांए हम कर लिए का यह करते हैं लिए फोटे-इन लावकारी है और उपियोगी सिद्ध होगा मुझ्टबली बहवार एक रूप से लोग कई बार इस तरह से नहीं करते तो इसका हम यही कारण समझ सकते हैं कि उनको वह जानकारी आ तो नहीं है जानकारी का भाव है और बिना जानकारी के अभाव में कुछ भी किया जा सकता है और सिर्फ कहते हैं कि अदूरा ज्यान जो होता है वह बहुत खतरनाख होता है बिल्कुल ठीक बात है तो योग को लेकर कि लोकों के अंदर एक धारना बनी हुई है कि इसमें हम कुछ खा तो रहे नहीं है कि वो डिरेक्टली हमारी बॉड़ी को एफिक्टेड कर रहा है तो फिर वो एक दूसरी समस्या को जन्म दे सकता है बिकुल ठीक हाँ आप में यह नहीं समझना चाहिए कभी यह सिक्षार्थियों को तो बिल्कुल नेशद रूप से जानने के लिए और समझने की बात भी है कि किस तरह से हमें प्रायाम और आसन करने चाहिए जैसे सर क्या था आप में इसे सर कौ साथियों करते हैं यह जाने भी है कि यह से स्क्राइब यूग को लेकर करके हैं तो यह स्थी आप उफिस में मैंने देखा कि एक सजण लो थे वो खाना खाने के तुर्ण राद योग करने बैठे हुए थी तो फोड़े तेर के बास तो मैंने क्या क्या तो कहरें कि योग कर रहा हूं, तो खाना खाने के बाद楽्स करना छो चाहिए, उसके बाद आप कर सकते हैं, लेकिन आप सही समय जो है, वो सुभे और शाम इा, जूरी कि मॉर्निंग में आप सुर्योदय के समय करें और शाम को आप बेड पर जाने से पहले आप हलके फुल के योगा करें ताकि आपको नीन दाए तो कहते हैं नहीं जी इससे कुछ नहीं होता है तो तब मैंने देखा कि यह समझाना बेकार है यहां पर क्योंकि आधा ग्यान जो ह पर जादा लेना शुरू कर दिया है नहीं वो जो लोग जो भी कर रहे हैं अभ्यास उसमें योग बहुत कम लोग कर रहे हैं अगर आप देखेंगे अगर मैंसा माने कि 100 लोग कर रहे हैं अभ्यास उनके हिसाब से योग कर रहे हैं लेकिन उसमें 10% ही योग कर रहे हैं उस 10 परसेंट में से भी कुछ कम ही हैं जो की सही और निर्देशित रूप से अच्छे से व्योग कर रहे हैं और उनको उनका लाव मिल रहे हैं यह बात भी ठीक हापने सिमा जी योग वोई फैसन की रूप में नहीं लिया जा सकता यह हमारे स्वास्था के लिए हितकर हो लाबदा किसी आ अछे योग के टीचर योगाचारे के मारगदसन में करें तो बहुत बहतर होगा और यद नहीं भी हम इस तरह से कोई मिल पाता है फिर भी हमें उसकी पूरी जानकारी ले लेनी चाहिए कि योगाभ्यास करने से पूर कुणकॣ सी साद्धानिया और कब करना चाहिये कैसे करना चाहिए, जैसे अभी आपने बताया, तो खाना-खाने के तो तीन घंटे के बाद ही कहीं योग करना चाहिए, कोई भी अभ्यास आप, केवल एक ही हमारा योग आसन है, जो हम खाना-खाने के पश्चात कर सकते हैं, बड़ा अच्छा आसन है, वो बजरासन, जो बज बना देता है, डाजेसर सिस्टम को बहुत अच्छा रखता है, तो केवल एक ही आसन है इस तरह का, वो हम कर सकते हैं, बाकि ये बहुत ही समय का जैसे आपने बताया, कि सुभह साम को, ये बहुत ही अच्छा रहता है, सुभह की ताजगी, जिसमें ऑक्सिजन प्रिश्र मात में होती है, और जोगर आप ब्रह्मुर्त में नहीं कर पाएं, तो सुर्योद्या के समय, बहुत ही अच्छा समय है, और जोगर सुर्ण नमस्कार कर रहे हैं, और सुर्ण सामने से निकल रहा है, तो आपके तो बहुत लाबदाएक है, बहुत ही अच्छा है, और सर इसका त मैं तक जिम ट्रेनिंग करने के बाद वो तो हेल्थ का एक कॉमर्शिल सेंटर है जहां जा करके हम फिटनेस ट्रेनिंग लेते हैं लेकिन फिटनेस से ज़्यादा वो कॉमर्शिल अजिसन उसका जादा होता है लेकिन फिर मैंने देखा कि उसने योग क्लासे शुरू की और योग क्लासे में 15 डेज के बाद वो रिजल्ट सामने आने लग गया 15 डेज में मतलब हमारे लिए वो एक आश्यर की बाती जो ओबेसिटी की शिकार 130 की लड़की जो है 15 डेज में अगर वो 80 केजी पर आती है तो वो फर्क दिखता है बेकुल बेकुल दिखाए देता है और वो फर्क मतलब इतना सुन्दर फर्क था कि अगर आप प्रॉपर किसी योगाचारी की निर्देशन में अगर आप योग कर रहे हैं और आप उसको सही डंग से फॉलो कर रहे हैं तो वो रिजल्ट सामने आता है लेकिन अगर आपने फैशन की तौर पर अगर उसका एक्सेप्ट किया हुआ है तो फिर उसका तो उसका जल्ट सामने नहीं आएगा क्योंकि योग में नकीवल योगिक अभिहास की हम बात करेंगे उसमें हमारा जो खान पान है हमारा देहवार है हमारा देहन सेहन है हमारा जो भी आहर भिहार है यह सब कुछ उसमें माइनी रखता है हाँ और मुख्य बात यह है कि योग जो हमारा आंत्रिक सारे जो बॉड़ी के सिस्टम से उसको करेक्ट करता है अगर कहीं भी कुछ त्रूटी है कुछ है तो उसको बालेंस करता है और जिम में या कुछ में सब में तो हम अपना जो एक्स एक्सस फैट है उसको कम करना चाहते तो यह अप्रोच ही बिलकुल डिफरेंट है तो शिक्षारतियों को यह बहुत ही आवसक है समझना कि वैसे तो जिम लोग जाते हैं बहुत सारे अलग-अलग तरह के अभ्यास आप करते हैं लेकिन योग का अपना एक महत्त है इसको एक फैशन की रूप में ना ले करके जो और बहुत जल्द हम इसी कारक्रम में आपके साथ पुनहें मिलते हैं इस ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे परसनल कॉंटाक्ट प्रग्राम में जिसमें हम योग के तहत बात कर रहे हैं प्राणायाम की तैयारी पर और हमारे साथ हमारे विशेशगे के तौर पर है योगाचारी सीमा सिंग जे और आप से बाचित कर र हम रहे पहले हम जिन विशों पर बात कर रहे हैं अपनी चर्चा को कॉंटिनू करते हैं बिलकुलों प्राणायाम में ध्यान रखने योग बात हैं कौन-कौन सी हैं सबसे पहले हम इस पर चर्चा करते हैं हां जैसे कि प्रानायाम करेंगे तो एक लिद्व कर लेकnd。 एक दो मैंने डिस्कुस कर लिए हमेसा आसन के बाद होता है और ध्यान और इस तरह से मुद्रा के अभ्यास के पहले होगा इसमें मिरुदंड हमेसा सीधी रहेगी इसके जो ट्रिडिशनली जो इसके पोश्चर से हो सिद्धासन पदमासन इस तरह के आसन है और प्रानयाम हम क लोग पले उपयोग करते थे उस पर बैट के करते हैं और अगर सर्दी का मौसम है तो सरीर को एक चादर से रख के किया जाता है और सरीर को पले हम एक आसन में स्थित कर लेते हैं उसके बाद सरीर में कोई हलचल नहीं होती है फिर हम ब्रीधिंग प्राक्टिस ही करते हैं त तो इस तरह से प्रानयाम का व्यास होता है फिर अगर किसी को कोई problem है जैसे की stomach infection है या कोई तब्यत खराब हुई है तो नहीं करना चाहिए लूज मोशन हो रहा है तब भी नहीं करना चाहिए कई पर प्रानयाम के बाद भी लूज मोशन हो जाता है क्योंकि ये हमारे टॉक्सिंस को उपर लेवल पे लाता है इस तरह से बहुत सारी लोगों जैसे कवी फीवर भी होता है तब भी हमें उसको नहीं करना चाहिए。 उसमें सिर्फ हम लोग योगिक स्वसन या उधर स्वसन के चला देते हैं इप ब्रीधिंग से फपायदा होता है. कुछ लोग इप ब्रीधिंग को भी प्रानियाम करते हैं लंबी सास लेना चोड़ना उसको भी प्रानियां समझते हैं नहीं, वो प्रानयाम नहीं है, उसको डीप ब्रीधिंग काते हैं, इन चीज़ों को समझना होगा कि डीप ब्रीधिंग, जो है लंभी गरी स्वांस लेना अलग है, स्वांस की सजक्ता अलग है, सजक्ता में हम स्वांस की गती को नहीं बदलेंगे, बस उसको अब्जर्व करे यह वह गई स्वास की सजगता तो प्रानयम के पहले स्वास की सजगता होनी चाहिए तो उसके बाद हम करते हैं या फिर और इस अगर कोई शारिरिक कठनाई हो तो विश्चगी के परामर्ष के साथ करना चाहिए तो इन बातों का हमें ध्यान रखना विसे शुरूप से ध्यान रखना चाहिए तो सिक्षार्ति विर आपने जाना कि किस प्रकार हमें जो ध्यान รखने योगी बाता है वो हमें ध्यान लखनी चाहिए और यहां next हम बात करते हैं कि कष्छा की तयारी जब हमारा योग की प्राणयाम की कख्छा हो तो उसमें क्या-क्राणयारी होनी चाहिए दो योग कख्छा की त्यारी जैसे योगा भ्यास आसन का कर रहे थे, प्राणयाम की कक्षा भी वैसी होती है, लेकिन बहुत जादा हावादार नहीं होना चाहिए, फ्रेश वेंटिलेशन होना चाहिए, जैसे कि माली टैरेस पे कर रहे हैं, बहुत तेज हावा आ रहे है, तो वो प्राणयाम के लिए अच्छा और वहां आसपास में किसी भी तरह का धुआ नहीं होना चाहिए, मतलब हावा जो है, वो स्वक्ष होनी चाहिए, सुद्धो और स्वक्ष होनी चाहिए, किसी भी तरह का गंध वाली चीज नहीं होनी चाहिए, जैसे कई बार क्या होता है कि इस तरह की कोलोनियां बसी होई ह जहां पर कूड़ा कच्रा धेड लगा है वहां पर या फिर वहां पर हमारे मानसिक स्तर को effect करता है फिर हमारे अंदर चला जाएगा और फिर हमें irritate करता है उसका effect होता है इसका तत्तर यह हुआ कि जहां पर इस तकी गंदगिया थीक नहीं है हिम जब यह हम लोग ऐसा देखते हैं कि स्मॉग हो गया यहां पर पॉलुशन बहुत ज्यादा है और लोग जाते हैं मॉणिंग करने फिर वहाँ प्रानयाम करते हैं नहीं करना चाहिए नुकसान होगा तो यह तो बहुत ही महत्पून बात है और असी में भी नहीं करना चाहि तो थोड़ा से फ्रेश एर आने दें कि जब बहुत सारे लोग अभ्यास कर रहें कहीं पचास लोगों का क्लास होता है सो लोग इस तरह से गृूप में क्लास लेते हैं तो प्रानेयां कि समय ध्यान रखना पड़ता है कि प्रूपर फ्रेश वेंडिलेशन हो तो यह बहुत आ रहें बहुत सारे प्लांट से जिसमें की पाम ट्री है और इस तरह के प्लांट से जो बोलते हैं कि एर प्यूरिफायर का काम करता है कपूर एर प्यूरिफायर का काम करता है कपूर हां तो उसके प्रजन से बस उसको जलाना नहीं है हां तो वो भी थोड़ा अच्छा होता ह तो इन बातों का ध्यान रखना परता है। हमारी सुध्ध हवा हमें प्राप्त हो सकती है। तो उससे तो हम बची सकते हैं जो एक पॉलुटिड एयर है बाहर की। तो कॉंफेंस हॉल में यह हमारा या योग हॉल में हमारा इस तरह के पर पॉधे रखे हैं। तो वह हमें बहुत ही एक अच्छा वातवान वहां देंगे प्रायाम के लिए और यह हमें निश्यदूप से ध्यान रखना चाहिए कि जैसे अभी बताया फॉग चल रहा है या बहुत पॉलुटिड एयर है तो हम प्रायाम को ना करें तो ज्यादा बहतर हुआ। क्योंकि प्रायाम करने से उसके फिर नुक्सान हो सकते हैं फायदा हो स्वासन लेते हैं मुह से स्वासन की किरिया नहीं होती है जब तक कोई विशेश निर्देश ना हो स्वान प्रायाम में एक दो बार है यहाँ पर एक छोटा सा एक सवाल और कि हमारा प्रायाम है जैसे कि महारसी पतंजली ने कुंभक देचक और उसको दिया है पूरक को प् पाएं तो यह हम अपने शिक्षार्तियों को क्या कुंभक रेचक और पूरक के विसे में थोड़ा सा जैनकारी दे पाएंगे यह तो प्रानायाम की अवस्था है हमने तो अभी तियारी की बात की यह बहर से पतंजली के इसमें प्रानायाम को जो उन्होंने डिफाइन किया तो उसमें जो स्वास की गती है उसपे हमारा कंट्रोल हो और उस कंट्रोल ब्रिधिंग में जब हमारा ब्रेथ रिटेंशन कोमईबी कोमपरानायाम कि मतला बिल्कुल गती है बोडी कोमफरेबिल है और स्वास के जो गति है उस पे हमारा control है तो ये कह लाया है प्रायाम तो ये बहुत ही आप ने ठीक से हमारे शुक्षारतियों को समझाया कि किस प्रकार प्रायाम हमें करने से पूर्व हमें क्या-क्या त्यारी रखनी चाहिए, कि इनके बातों का ध्यान रखना चाहिए, और कौन-कौन सी साधनिया हमें इसमें रखनी चाहिए, कव प्रायाम का सही वक्त है, और कव हम उसे ठीक से कर सकते हैं, और सज़क्ता रखने की बहुत आवसकता है, इसमें कोई दो रहे नहीं है, साथ में अगले हम कार्क्रम में बात करेंगे कि प्रायाम है क्या और प्रायाम की जो अभ्यास हैं, अलग अलगतर है क्या अभ्यास हैं, जैसे कि अभी बताया, रेचा, कुंभक और पूरक और साथ में दूसरे जो अलग प्रायाम हैं, उन सभी पर हम चर्चा करेंग जो कि योग पर आधारित्था और आज हम बात कर रहे थे प्राणायाम के तैयारी पर हमारी विशिशक्गित ही योगाचारे सीमा सिंग और आपसे बाचित कर रहे थे डॉक्टर पीके चोहान जो कि एन आई उस के सीनर एग्जेकिटिव ओफिसर है